Very good morning students. मैं आज क्लास वन का चैप्टर नंबर 9 लेकर आई हूँ, जिसका नाम है we help one another. Class 1 EVS chapter 9 we help one another. हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। बेटा हम ये समझ सकते हैं कि हम जब घर में होते हैं या घर से बाहर किसी जगह पर होते हैं, स्कूल में होते हैं, तो हम हमारे साथ जो भी लोग होते हैं हम उनकी मदद करने के लिए हमेशा आगे रहते हैं, है ना। तो उसी के बेसिस पे ये भी एक चैप्टर है। आइए हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। हेल्पिंग वन अनदर, हमें एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। कैसे? People in a family help one another. जो लोग परिवार में होते हैं वो एक दूसरे की मदद करते हैं। They share the work at home. वो घर पे एक दूसरे का काम आपस में बांट लेते हैं। Father, father works in an office. Fathers एक ऑफिस में काम करते हैं। He brings things from the market. वो मार्केट से चीज़ें लेकर आते हैं। He sometimes help mother in the kitchen too. वो कभी कभार मार्केट, मार्केट के सामान लाने के साथ साथ मम्मी की भी किचन में हेल्प करवाते हैं। Mother cooks food and keep the house clean. मम्मा घर का, घर में खाना पकाती है और घर की साफ सफाई भी करती है। She takes care of our needs. वो हमारा ख्याल रखती है और हमारी ज़रूरतों का भी ध्यान रखती है। Some mother go to office too. लेकिन कुछ माएँ ऐसी हैं जो घर के साथ साथ बाहर जाकर भी काम करती हैं। बेटा मैं आपको बता दूं, बहुत सारी मम्मा लोग ऐसे होते हैं जो घर में काम भी करते हैं और घर के बाहर जाकर भी अपने ऑफिस में काम करते हैं, है ना। बहुत सारी मदर हाउसवाइफ ना होकर वर्किंग वुमेन्स भी होती हैं, वर्किंग वाइफ्स भी होती हैं, है ना। अब हम इसका फैक्ट एंड देख-, देखेंगे। Some animals like ant and bees live with their families. देखा जाता है चींटियां और मधुमक्खियां अपनी फैमिलीज के साथ रहती हैं। They also share their work. वो अपना काम भी एक दूसरे से बांटती हैं, है ना। फिर है parents look after needs of the family. Parents हमारी फैमिली का या अपनी फैमिली का जो ज़रूरतें हैं उसका ध्यान रखते हैं। कैसे? Parents help children with their studies. वो अपने बच्चों को पढ़ाने में ध्यान रखते हैं, पढ़ाते हैं। They play with them with their children. वो अपने बच्चों के साथ खेलते भी हैं।
They read stories to them. वो अपने बच्चों को कहानियाँ भी सुनाते हैं। They also take care of grandparents. वो जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनका भी ध्यान रखते हैं, है ना। फिर है children help the family in many ways. बच्चे भी परिवार की मदद कराते हैं। कैसे? Children help their mother in the kitchen. जो बच्चे हैं मम्मी की रसोई में मदद करवाते हैं। They help to keep the house clean. वो घर की साफ सफाई में मदद करवाते हैं। They help to carry things. वो सामान उठवाने में भी मदद करवाते हैं। फिर है दे वाटर द प्लांट्स. वो पौधों में पानी भी देते हैं। They take care of guest. जो घर में मेहमान आते हैं उनकी भी देखभाल करते हैं। फिर देखिए fun with the family. Fun with the family. बेटा मैं आपको बताना चाहूँगी, हम सभी लोग अपने परिवार के साथ घूमना फिरना और इंजॉय करना पसंद करते हैं, है ना। मीन्स हम लोग कभी पापा मम्मी के साथ मार्केट जाते हैं, कभी मूवी देखने जाते हैं, कभी बाहर खेलने जाते हैं, कभी पिकनिक पे जाते हैं। हम लोग काफ़ी सारे काम, काफ़ी सारी चीज़ें जो मस्ती भरी होती हैं अपने माँ बाप के साथ हम करते हैं। जैसे कि वी सेलिब्रेट फेस्टिवल्स, हम त्यौहार मनाते हैं। वी ईट मील्स टुगेदर, हम खाना एक साथ खाते हैं। वी गो फॉर पिकनिक, हम पिकनिक पे भी एक साथ जाते हैं। वी वॉच मूवीज़, हम एक साथ बैठ के मूवीज़ भी देखते हैं, मीन्स पिक्चर भी देखते हैं। वी विजिट रिलेटिव्स, हम अपने अन्य परिवार के सदस्यों से भी मिलने जाते हैं। वी सेलिब्रेट स्पेशल डेज, हम बहुत सारे जो स्पेशल डेज हैं जैसे कि बर्थडे, एनिवर्सरीज, है ना, ये सब भी हम एक साथ मनाते हैं। वी प्ले गेम्स, हम लोग गेम भी एक साथ खेलते हैं। आई होप आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से क्लियर हो चुका है, ठीक है। Thank you so much.